क्रीम्स या लोशन, एलोवेरा या कोकोनट ऑयल, क्या लगाऊं जिससे सेक्स करने में प्लेजर आए, किस तरीके के ल्यूब्स का इस्तेमाल करना चाहिए, स्पेशली जब आप परफॉर्म कर रहे हैं पहली बार या हंड्रेड टाइम, क्या चीज़ है जिससे प्लेजर बढ़ता है, हर चीज़ के बारे में डिटेल में बात करूंगी। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करें और ऐसी बहुत सारी वीडियोस के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहें। मैं हूं Dr. Neha Mehta, आपकी अपनी काउंसलर, और आपको आसान हिंदी भाषा में देती हूँ सारे सेक्स हेल्थ से जुड़े हुए सारी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस, क्या चीज़ें नहीं है, क्या चीज़ें सही करनी है, सब के बारे में। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारा ऐसा कंटेंट है, बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो आपको जाननी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए, हम बात कर रहे थे कि नॉर्मल एक्टिविटी के दौरान मैं किस चीज़ का इस्तेमाल करूं। बहुत से लोग जब ईजिली या तो सेल्फ मास्टरबेट करते हैं या फिर परफॉर्म करने वाले होते हैं, ऐसे समय पे कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल करते हैं या एलोवेरा जेल यूज़ करते हैं, कई लोग वैसलीन यूज़ करते हैं, कई लोग oils का यूज़ करते हैं। प्लस जब आप टॉयज़ का इस्तेमाल कर रहे हो तब किस चीज़ का इस्तेमाल करना चाहिए, या फिर जब हमें लगे कि पेनिट्रेशन बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है, इंसर्शन हो नहीं रहा है, या फिर हम एनल एरिया में जाना चाहते हैं तो किस चीज़ का इस्तेमाल करें, आज हम लिस्ट करते हैं। सबसे पहले समझेंगे कि अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं वैसलीन तो डेफिनेटली वो रिकमेंडेड नहीं है। वैसलीन पेट्रोलियम जेली है और लोगों को बहुत लगता है कि शायद पीछे से करते वक्त या आगे से करते वक्त वैसलीन का इस्तेमाल किया जाए, या हाथ से कर रहे हैं तो वैसलीन का इस्तेमाल किया जाए। इसके अंदर काफ़ी सारे प्रिजर्वेटिव होते हैं, प्लस ये थिक होता है, इसलिए हमारे कॉन्डम्स को भी फाड़ सकता है। बेटर ये है, एलर्जी होने के भी चांसेस रहते हैं, तो वैसलीन का इस्तेमाल रिकमेंडेड नहीं है। दूसरे नंबर पे लिस्ट करूंगी कोकोनट ऑयल। बहुत से लोग कहते हैं कोकोनट ऑयल लगाओ, हाँ मसाज के लिए वर्जिन कोकोनट ऑयल रिकमेंडेड है, लेकिन अगर आप परफॉर्म करते वक्त कोकोनट ऑयल यूज़ कर रहे हैं तो वो रिकमेंडेड नहीं है। तीसरे नंबर पे रखने वाली हूँ जो लोग कॉमनली यूज़ करते हैं एलोवेरा। एलोवेरा भी अगर आप मार्केट से कोई एलोवेरा का जेल्स बना रहे हैं या एलोवेरा की कोई क्रीम बाय कर रहे हैं, वो रिकमेंडेड नहीं है। उसमें भी एलर्जेंस हैं, एलर्जी होने के चांसेस बढ़ते हैं। If you are using for yourself या मास्टरबेशन के लिए तो भी एलोवेरा रिकमेंडेड नहीं होता है। फिर मैं बात करूंगी मार्केट में मिलने वाले ल्यूब्स की। बहुत सारे ल्यूब्स आपको मार्केट में मिलते हैं जो वाटर बेस्ड या सिलिकॉन बेस्ड होते हैं। स्पेशली जब आप टॉयज़ का इस्तेमाल कर रहे हैं तो हर ब्रांड एक lube आपको बताएगा कि इसको यूज़ कर लो, या फिर आप अगर आप ऑनलाइन मार्केट में देखेंगे, चाहे अमेज़ॉन चले जाइए, कहीं पे भी ल्यूब्स की बहुत ज़्यादा वैरायटी मिलती है जो कि स्पेशली डिज़ाइंड होते हैं आपके सेक्सुअल प्लेजर्स को बेटर करने के लिए। इसलिए अगर आप परफॉर्मेंस के दौरान क्या यूज़ करें सोच रहे हो तो ल्यूब्स को डेफिनेटली स्टार्ट करो। एक अच्छा lube जो आपके सेक्सुअल प्लेजर के लिए ही बना है वो मैं यहाँ रेकमेंड कर रही हूँ। यहाँ मैं रेकमेंड कर रही हूँ bold care vibe natural lube. ये एक तो इंटीमेट lube है, इसलिए क्योंकि इसके अंदर सिलिकॉन फ्री है, कोई नेचुरल केमिकल्स नहीं है, प्रॉपरली वाटर बेस्ड है, इसके अंदर एलोवेरा एक्सट्रैक्ट है, ग्रीन टी एक्सट्रैक्ट है, प्लस ग्लिसरीन है ताकि आपका जो परफॉर्मेंस है वो बेटर हो जाए। फ्रिक्शन को कम करता है, irritation को कम करता है, प्लस ड्राइनेस को भी कम करता है और फ्लेवरलेस है। कभी कभार बहुत बार जब हम lube यूज़ करते हैं तो उसमें चॉकलेट फ्लेवर आता है या कोई और फ्लेवर आता है, तो ये फ्लेवरलेस भी है। सो नेक्स्ट टाइम अगर आप कोई lube सर्च कर रहे हैं, so Bold Care Vibe is top on your list. इसके अलावा बहुत लोग क्रीम्स, लोशन, घर पे मिल रही बेबी क्रीम, इन सब का भी इस्तेमाल करते हैं जो कि रिकमेंडेड नहीं है। अगर आप कुछ भी ऐसा कुछ यूज़ कर रहे हैं जो इंटीमेट एरिया के लिए नहीं बना है, लेट्स से आप नीचे यूज़ कर रहे हैं लेकिन उसका इस्तेमाल इंटीमेट आपके स्पेशली प्राइवेट पार्ट के लिए नहीं है, उसमें ऐसा कुछ मेंशन भी नहीं है, तो उसका इस्तेमाल डेफिनेटली नो नो है। जो चीज़ आपके फेस के लिए नहीं बनी है वो आप फेस के लिए क्यों यूज़ कर रहे हो? स्पेशली इंटीमेट एरिया जहाँ पे तो ऑलरेडी एलर्जी हो जाए तो फिर डॉक्टर को भी दिखाने से शर्म आ रही है, हमें समझ ही नहीं आ रहा किससे पूछना है, तो प्लीज़ उन जगहों पे इंटीमेट जो चीज़ें वहाँ के लिए नहीं बनी हैं उनको यूज़ ना करें। Better use a good lube and Bold Care Vibe should be your choice. आशा करती हूँ मेरी वीडियो आपके बहुत से डाउट्स को क्लियर कर पाई है। चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब करें और आप अभी तक क्या यूज़ कर रहे थे एज ए ल्यूब्रिकेशन मुझे ज़रूर बताएं, और नहीं यूज़ कर रहे थे वो भी बताओ, या कभी यूज़ किया है वो भी मुझे ज़रूर कमेंट में मैंशन करो। आप चाहें तो मुझे Instagram या Facebook पे भी कनेक्ट कर सकते हैं, डॉक्टर नेहा ऑफिशियल। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर लो और अगली कौन सी वीडियो देखना चाहते हो उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखो।